Hi friends, welcome again on CA Gupta classes. तो कितना मस्त इकोनॉमिक्स अब आप समझ रहे हो धीरे धीरे। अब फटाफट से एक वीडियो और, और बहुत कुछ समझ जाओगे, और फिर हम अपनी बुक्स का चैप्टर भी कर लेंगे। हर चैप्टर के स्टार्टिंग में बहुत ज्यादा बेसिक, ऑब्वियसली बात है, आपको पता ही है, कोई भी सब्जेक्ट हो, any subject, foundation, inter, final, 11, 12th, कोई भी सब्जेक्ट, सबसे पहले हम पोस्टमार्टम करते हैं फिर करते हैं, है ना। चलो जी, तो फटाफट से स्टार्ट कर देते हैं। हमारा पोस्टमार्टम चल रहा है फिलहाल तो, ठीक है जी। तो एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस, अब हमारे पास प्रॉब्लम थी, ह्यूमन वांट्स आर अनलिमिटेड, एक खत्म होती है दूसरी क्रॉप अप होती है, तो उसको कंट्रोल करने के लिए हमने कहा कि पॉपुलेशन को कंट्रोल करो, और दूसरी चीज एजुकेशन इस हिसाब से होनी चाहिए कि बेटे पहली बात तो आपकी इच्छाएँ थोड़ी सी कंट्रोल, अंकुश लगाओ उन पे, कहीं तो सेटिस्फेक्शन लेवल लाओ। दूसरी चीज, अंकुश मत लगाओ, ठीक है, आप इच्छाएँ करो, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज है उसको पाने के लिए गलत तरीके नहीं, पॉजिटिव तरीके अपनाओ। ये दो चीजें आप कर सकते हो। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि जो रिसोर्सेज हमारे पास हैं वो स्केर्स हैं, स्केर्सिटी है, तो सी, ई से पहले सी, अगर सिर्फ स्केयर लिख दोगे आप तो वो डरना होता है, है ना, तो scarcity, scarce that is limited, कमी होती है जिसकी, ठीक है। तो अगर ये है तो उनका एफिशिएंट एंड इफेक्टिव यूटिलाइजेशन होना चाहिए, फुलर यूटिलाइजेशन होना चाहिए, प्लान्ड स्ट्रेटेजिक तरीके से यूटिलाइजेशन होना चाहिए, परफेक्ट एलोकेशन होना चाहिए। ऐसा ना हो कि किसी चीज में तो बहुत ज्यादा और कोई चीज है ही नहीं, तो वो एक साउंड ग्रोथ नहीं हो पाएगी, हर चीज वेस्ट हो जाएगी। तो हर चीज पे सिस्टमेटिकली ध्यान देना होगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज डेवलपमेंट ऑफ रिसोर्सेज होना चाहिए कि मिनिमम इनपुट मैक्सिमम आउटपुट, जिसको आप एफिशिएंसी बोलते हो, ऑब्वियस सी बात है। इफेक्टिवनेस पे भी ध्यान देंगे और इंपैक्ट, स्कोप, दायरे पे ध्यान देंगे। एक तीर से दो निशाने नहीं, एक तीर से 10 या 20 निशाने, तब आएगा मजा, तब वो इंपैक्टफुल होगा, मैक्सिमाइजेशन होगी। चलो जी, तो फटाफट से देखते हैं कि आज हम क्या करने वाले हैं। टॉपिक बहुत बढ़िया, तो एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस। तो मिनिमम इनपुट मैक्सिमम आउटपुट, आप एफिशिएंसी का मतलब जानते ही हो। एफिशिएंसी कब आएगी? जब प्रोडक्टिविटी बहुत ज्यादा बढ़ती है। एक बंदा 2 3 4 जनों का काम कर रहा है, advance technology, well trained well educated workers, employees, जिससे कि एक छोटी से छोटी चीज से ज्यादा से ज्यादा आप कर सकते हो, वेस्टेज कम से कम होगी, नुकसान कम से कम होंगे, टूट फूट कम से कम होगी। तो इंस्पेक्शन बहुत अच्छी होनी चाहिए, वेल, अ, इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, वेल ट्रेन्ड एम्प्लॉयज होने चाहिए, वेल मोटिवेटेड एम्प्लॉयज होने चाहिए, साउंड सुपरविजन होना चाहिए, ताकि एम्प्लॉय जरा सी भी गलती करे वहीं पे आप उसको पकड़ सको, समझा सको।
तो बहुत अच्छी चीज, ये सब चीजों पे आप ध्यान दोगे तब एफिशिएंसी आएगी, तब प्रोडक्शन लेवल बढ़ेगा, तब प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी। With the same resources you are producing more. तो अगर रिसोर्सेज सेम है, कॉस्ट सेम है और प्रोडक्शन ज्यादा हो रही है तो कॉस्ट पर यूनिट कम हो जाएगी, चीजें सस्ती हो जाएंगी, एडवांस्ड हो जाएंगी और सस्ती हो जाएंगी। ये है पॉजिटिविटी। ये इकोनॉमिक्स सिखा रही है, बिजनेस स्टडीज सिखा रही है कि एफिशिएंसी होनी चाहिए। कैसे होगी एफिशिएंसी, प्रोडक्टिविटी कैसे बढ़ेगी, क्या उसका कॉस्ट पे इंपैक्ट आएगा, कैसे कॉस्ट पर यूनिट कम हो जाएगी, ये कॉस्टिंग सिखाएगी। ये जुगलबंदी है दोनों सब्जेक्ट्स में। समझो जरा बात को, एक सब्जेक्ट में आप चैंपियन नहीं बनोगे। देन इफेक्टिवनेस, इफेक्टिव हथौड़ा तब मारो जब लोहा गर्म हो, hit the iron when it is hot. क्योंकि अगर लोहा है आप उसको पीटते रहो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, लोहे को गर्म करो, जैसी वो गर्म होता है उस वक्त उस पर हथौड़ा मार दो तो जिस शेप में आप चाहते हो, जो आप डिजायर्ड रिजल्ट्स चाहते हो वो बन जाएंगे। वो तलवार बन सकती है, वो नाइफ बन सकता है, जो आप चाहते हो वो बनेगा। लेकिन ठंडे आयरन पे आप हथौड़ा मारते रहो कुछ नहीं होगा, सर में और दर्द हो जाएगा उस आवाज से। तो समझो इसका मतलब, समझो महत्व समझो। अब फॉर एग्जाम्पल मेरे को कोचिंग का काम करना है, तो मुझे कोचिंग करनी है तो मार्च में बच्चों के पेपर होते हैं, मार्च तो बच्चों का पेपर में जाने वाला है और फरवरी में वो प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो फरवरी और मार्च ये दो महीने ऐसे होते हैं जब बच्चा सोशल मीडिया से डिस्ट्रैक्ट, एकदम अलग होता है, एकदम खत्म। उसको नहीं मतलब फेसबुक पे क्या हो रहा है, ट्विटर पे क्या हो रहा है, यूट्यूब पे क्या हो रहा है, एकदम बंद। अब मेरा जो सेल्स मैनेजर था उसने फरवरी में पांच करोड़ रुपए का एडवर्टाइजमेंट कर दिया। अरे भैया बच्चों ने देखा ही नहीं, जिसके लिए किया उसने तो देखा ही नहीं। अरे भैया तूने मेरे पांच करोड़ रुपए वेस्ट करे, वो तो चल दूसरी बात है, लेकिन दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि मार्च के बाद जो बच्चा आना चाहिए था वो आएगा नहीं, क्योंकि हमारी तो पब्लिसिटी वेस्ट हो गई। तो वो जो नुकसान है वो अलग, पांच करोड़ रुपए का नुकसान हुआ वो अलग, तो इसको बोलते हैं हम वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज। वो इफेक्टिव नहीं था, गलत टाइमिंग पे कर दिया। यही वो एडवर्टाइजमेंट अगर दिसंबर जनवरी में करता या मार्च में जो लास्ट पेपर है उस दिन से एक हफ्ता चला देता एड, तो मेरे को उसका इंपैक्ट मिलता। तो यही मैं कहता हूं, सही टाइम पे सही काम करना ही सही चीज है, तब आपको डिजायर्ड रिजल्ट्स मिलते हैं। तो आपको देखना पड़ेगा कि अगर लिमिटेड रिसोर्सेज हैं तो प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा कि सबसे पहले आपको क्या करना है, कब क्या करना है, कब क्या करना है, ताकि एक सिस्टमेटिक प्लान के साथ अगर आप चलोगे तब उन रिसोर्सेज से आपको डिजायर्ड रिजल्ट्स मिलेंगे, अदरवाइज वो वेस्ट हो जाएंगे। इसलिए उसका इफेक्टिव होना बहुत जरूरी है। तो जो भी आप रिसोर्स एलोकेशन कर रहे हो, उसकी डिस्ट्रीब्यूशन, उसकी यूटिलाइजेशन के लिए प्लानिंग कर रहे हो, उस प्लानिंग को बहुत ध्यान से करना, कहीं वो इनइफेक्टिव ना हो जाए, गलत टाइम पे गलत चीज, मतलब कुछ ऐसा ना हो जाए कि वेस्ट हो जाए। तो इफेक्टिव होना बहुत जरूरी है। और फिर दूसरी चीज, उसका आप स्कोप, दायरा कैसे बढ़ा सकते हो।
कैसे एक तीर से दो नहीं दस शिकार कर सकते हो। तो जब ये तीनों चीजें मिल जाएँगी तब आप ग्रोथ करोगे, तब आप मैक्सिमाइज करोगे। वो है साउंड ग्रोथ, वो है best utilization, better utilization, fuller utilization of resources. अब फॉर एग्जाम्पल कुछ लैंड ऐसी होती है जहाँ पे खेती नहीं हो सकती, बंजर जमीन है, ठीक है, तो वहाँ पे आप क्या कर सकते हो, वहाँ पे आप, अ, सोलर पैनल्स लगा सकते हो, सोलर प्लांट लगा सकते हो जिससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है, या वहाँ पे आप कोई और, अ, मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्शन सेक्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई काम कर सकते हो। और जो एग्रीकल्चर लैंड है उसको एग्रीकल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से यूज करो। तो इस तरीके से कि जहाँ पे एग्रीकल्चर लैंड के अलावा जो नॉन एग्रीकल्चर लैंड है उसका आप कैसे बेस्ट यूटिलाइजेशन कर सकते हो वो देखो आप, और माइक्रो लेवल पे काम करना शुरू करो। घर घर की छत पे लगा दो सोलर पैनल्स, वाओ, आत्मनिर्भर, हर छोटी से छोटी यूनिट अपना अगर मैक्सिमम चीजें खुद करने लग जाए, छोटा सा गार्डन मेंटेन किया जाए छत पे, तो रोजमर्रा की काफी सारी चीजें आप खुद अपना फार्मर भी बने हुए हो। थोड़ा बहुत कॉस्ट आती है, लेकिन फिर देखना एक बहुत अच्छा पूरे देश में अगर ऐसा होने लग जाए तो सोचो कैसे इन्फ्लेशन डाउन आ जाएगा, कैसे सारी चीजों की कॉस्ट कम हो जाएगी, कैसे आप एफिशिएंट बन जाओगे, इलेक्ट्रिसिटी खुद की, कुकिंग मतलब जो सब्जी वब्जी है उसमें थोड़ा बहुत काफी कुछ खुद का, तो बहुत ज्यादा पॉजिटिविटी आने वाली है, बहुत ज्यादा। और फिर जो हमारे पास एडिशनल रिसोर्सेज बचेंगे उसको हम एक्सपोर्ट करेंगे, उससे हम इकोनॉमी जनरेट कर सकते हैं। तो ये है सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है जी। तो एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अब एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस कैसे आएगी? एक बंदा दस जनों के बराबर प्रोडक्शन कर रहा है ये, और वो भी बहुत इजीली कर रहा है, इफेक्टिव। तो ये कैसे आएगा? जब वो डेवलप्ड रिसोर्सेज होंगे, एजुकेटेड रिसोर्सेज होंगे, एक्सपीरियंस रिसोर्सेज होंगे, उन्होंने केस स्टडीज सॉल्व कर रखी हैं, तब। तो डेवलप करो रिसोर्सेज को, ह्यूमंस उनको ट्रेन करो, उनको एजुकेट करो, केस स्टडी सॉल्व करवाओ, उनको एक्सपीरियंस होना चाहिए, पता होना चाहिए कहाँ पे क्या नुकसान होता है, किस चीज से क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है। मोटिवेट करो, supervision, good infrastructure, advanced technology, innovations, research and development, ये जनरेट करेंगे एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस। तो बेस्ट यूटिलाइजेशन हो गया, नेचुरल रिन्यूएबल रिसोर्सेज पे आप ज्यादा स्ट्रेस करो। तो रिन्यूएबल रिसोर्सेज जैसे आपको पता ही है आज की तारीख में और काफी टाइम से रिन्यूएबल रिसोर्सेज है ना, solar panel, solar panel, solar panels, coal से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होना या दूसरी चीजों से उसको रेस्ट्रिक्ट किया जा रहा है, खत्म किया जा रहा है, और, अ, जितनी भी रिन्यूएबल रिसोर्सेज से जनरेशन होने वाला है वो देखा जा रहा है ताकि पॉल्यूशन को कंट्रोल कर सके। जीना भी तो है। पॉपुलेशन मैंने आपको ऑलरेडी पहले बता दिया, एडवांस टेक्नोलॉजी, कोऑर्डिनेशन और कोऑपरेशन बहुत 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 इंपॉर्टेंट चीज है।
अब हमारे यहाँ क्या होता है, सरकारी डिपार्टमेंट में एक डिपार्टमेंट पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट सड़क बना रहा है, फिर अरे यार फिर पता चला कि भाई साहब वायरिंग तो हुई नहीं, अब वायरिंग डिपार्टमेंट आएगा उसको खोदेगा और वहां पे वायर्स बिछाएगा, अंडरग्राउंड वायर्स। अब जमीन खुद गई, फिर दोबारा उसको ढकना है, अरे बाप रे बाप। फिर एक और डिपार्टमेंट आएगा, अरे भाई साहब सैनिटेशन के लिए पाइपलाइन बिछानी थी, वो तो ढंग से नहीं हो, तो बहुत पुरानी है, उसको नया करना है, तो अब फिर जमीन तोड़ेंगे, फिर सैनिटेशन के लिए पाइपलाइन बिछेगी, फिर जमीन बनेगी। सोचो जमीन तीन बार बन गई। क्या अगर इन सारे डिपार्टमेंट्स का एक कॉमन पोर्टल हो जहां पे ये कौन सा, जैसे कौन सी सड़क बनने वाली है, कब बनेगी, वो एक वहां पे रिपोर्ट किया जाए, जो कि sanitation department, wiring department, electric department को दिख रहा है कि हाँ इलेक्ट्रिक वायर्स जाएंगी, अंडरग्राउंड जाएंगी, उन सबको दिख रहा है कि इस जगह ये काम होना है। तो अगर वहां पे सैनिटेशन का वर्क होना है, वायरिंग अंडरग्राउंड होनी है, तो वो डिपार्टमेंट्स ऑटोमेटिकली उस पर रिप्लाई करेंगे कि हमारा भी काम वहां पे रहता है। तो अब क्योंकि सबको पता चल गया कि किस किस का काम वहां होना है, अब वो तीनों मिलके कोऑर्डिनेटेड वे में काम करेंगे, तो वायरिंग हो जाएगी, सैनिटेशन हो जाएगी, उसके बाद सड़क बनेगी। ये है coordination, cooperation. As a team work काम करना है, लेकिन उसके लिए हमें सिस्टम चाहिए, उसके लिए हमें इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए। वाओ, तो ये हमारी गवर्नमेंट ने किया, दैट इज इन ईयर 2020। तो उस 2021, सॉरी 2021 में उन्होंने एक पोर्टल लॉन्च किया था जिसमें डिफरेंट डिफरेंट गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के क्या काम होने वाले हैं, कब होने वाले हैं, वो सब पता चलेगा, कब तक हो जाएंगे ये भी पता चलेगा, ताकि आप उसके बेसिस पे प्लानिंग कर सको। सारे डिपार्टमेंट्स मिलके काम करें, देश का पैसा बचेगा, टाइम बचेगा, काम जल्दी होगा, अच्छा होगा, कम कॉस्ट में होगा। Wow, that's efficiency, that's effective. ये है बात, that is coordination and cooperation. तो ये सारी चीजें होनी चाहिए। बिजनेस स्टडीज में भी सीखते हो, इकोनॉमिक्स में सीख रहे हो, और इसका प्रैक्टिकल रूप कॉस्टिंग और एफएम में सीखेंगे। वाओ, तो when economy business will perform, economy कब परफॉर्म करेगी, बिजनेस कब परफॉर्म करेगा? जब हमारे पास एडवांस टेक्नोलॉजी होगी, जब हमारे पास डेवलप्ड रिसोर्सेज होंगे, हमारे पास इंटेलिजेंट माइंड होगा, क्वालिटी होगी, तब इकोनॉमी परफॉर्म करेगी, बिजनेस परफॉर्म करेगा। क्योंकि एडवांस टेक्नोलॉजी होगी, अच्छे से अच्छा प्रोडक्ट मिलेगा, सस्ते से सस्ते प्राइस पे मिलेगा। क्योंकि एडवांस टेक्नोलॉजी का मतलब है प्रोडक्टिविटी हाई, प्रोडक्टिविटी हाई मतलब एक ही बंदा दस बंदों का काम कर रहा है, मिनिमम इनपुट मैक्सिमम आउटपुट, तो कॉस्ट वही, आउटपुट बहुत ज्यादा, तो कॉस्ट पर यूनिट डिक्रीज करेगी, जिससे कि आप अच्छे से अच्छा प्रोडक्ट सस्ते से सस्ते प्राइस पे दोगे, पब्लिक को, सोसाइटी को बेनिफिट होगा। लोग थोड़े से पैसों में ही अपनी नेसेसिटी ऑफ लाइफ पूरी कर पाएंगे, इन्फ्लेशन कम होगा। आहा, यही सब तो सिखाएगी कॉस्टिंग कि ये कैसे हो सकता है प्रैक्टिकली, ये थ्योरेटिकली वो प्रैक्टिकली। तो ये दोनों सब्जेक्ट जिस दिन मिल जाएंगे उस दिन आप चैंपियन बन जाओगे, सीईओ, सीएफओ। आहा, तो ये तभी होगा जब एडवांस टेक्नोलॉजी होगी। ठीक है, एक इकोनॉमी, एक बिजनेस कब ग्रो करेगा? जब उसे पता है कि अगर हम कुछ अच्छा करेंगे, कुछ यूनिक करेंगे सबसे हटके, तो हमारा प्रोडक्ट, हमारी सर्विसेज ज्यादा, अ, पब्लिक लेगी, हमें वेल्थ जनरेट होगी, हमारी प्राइवेट वेल्थ जनरेट होगी, हमारा प्राइड होगा, हमको अवार्ड्स रिवॉर्ड्स मिलेंगे, हमारा एक नाम होगा। वो है सबसे इंपॉर्टेंट चीज। तब लोग कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करने की कोशिश करते हैं। लेकिन किंतु परंतु एक चीज सोच के देखो, चाहे कोई बंदा एफिशिएंट है या नहीं, इंटेलिजेंट है या नहीं, सबके लिए सेम ही चीज है, सबको सेम सैलरी मिलेगी, प्रमोशन होगा, हर तीन साल में प्रमोशन होगा, जिसकी सबसे बड़ी, जिसकी एज सबसे ज्यादा होगी उसका प्रमोशन हो जाएगा, या कोटे के हिसाब से, अ, किसी का प्रमोशन हो जाएगा। इंटेलिजेंस के हिसाब से नहीं हो रहा, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो कुछ कर रहा है उसके हिसाब से नहीं हो रहा, जो एफिशिएंट है, जो अच्छा है उसके हिसाब से नहीं हो रहा, एज के हिसाब से, कास्ट, रिलीजन, कोटा, इसके हिसाब से प्रमोशन हो रहे हैं। तो कोई भी बंदा मेहनत क्यों करेगा, कुछ इनोवेट करने की कोशिश क्यों करेगा, जब उसको कोई रिवॉर्ड, कोई अवार्ड नहीं मिलना, उसकी कोई पर्सनल वेल्थ नहीं है, सबके लिए सेम रूल्स रेगुलेशंस गवर्नमेंट बना रही है, उसी के हिसाब से काम चल रहा है। इसीलिए जहां पे गवर्नमेंट का कंट्रोल बहुत ज्यादा होता है, जहां पे गवर्नमेंट ही सारे डिसीजंस लेती है और वो सबके लिए सेम लेती है, और इवन जो इनएफिशिएंट लोग हैं उनको ज्यादा पहले प्रमोट करती है, तो वहां पे आप देखना इनोवेशंस नहीं होती, वहां पे सक्सेस नहीं होती। इसीलिए जहां पे गवर्नमेंट का कंट्रोल मिनिमम है वहां पे आप देखो कैसे इकोनॉमी ग्रो की है। आप अमेरिका देख सकते हो, आप यूके देख सकते हो। मैं ये नहीं कहता सब कुछ बिजनेसमैन के हाथों में दे दो, नहीं, लेकिन गवर्नमेंट प्लानिंग वैसे ना करे। प्लान कैसे करे, हर चीज पे अपना कंट्रोल रखे, गवर्नेंस रखे, वो बिजनेसमैन बनने की कोशिश ना करे। बिजनेसमैन को बिजनेस बनने दो, एक हेल्दी कंपटीशन रखो, बहुत सारे लोग होने चाहिए एक ही फील्ड में, ताकि वो आपस में एक दूसरे को ओवरकम करने के लिए अच्छे से अच्छी प्रोडक्ट, अच्छे से अच्छी सर्विसेज दें, मिनिमम प्राइस पे दें। तो इकोनॉमी कब ग्रो करेगी, कोई बिजनेस कब ग्रो करेगा, जब उसे पता है कि अगर हम कुछ अच्छा करेंगे, कुछ यूनिक करेंगे, कुछ इनोवेट करेंगे, कुछ इंप्रोवाइज करेंगे, तो हमारी पर्सनल वेल्थ क्रिएट होगी, हमें अवार्ड्स और रिवॉर्ड्स मिलेंगे, अ मैटर ऑफ प्राइड। तब इनोवेशंस होंगी, तब देश तरक्की करेगा, इकोनॉमी तरक्की करेगी, एडवांसमेंट्स आएंगी। वाह। तो व्हेन इकोनॉमी और business will perform, reward adequately and award too. Efficiency, effectiveness, intelligence, quality, इन सबको एडिक्वेटली अवार्ड होना चाहिए, रिवॉर्ड होना चाहिए और इनको अलग से चमकाना चाहिए। देखो इन लोगों ने कितने अच्छे अच्छे काम किए। अरे आर्मी, नेवी, एयरफोर्स भी डिफरेंट डिफरेंट मेडल्स देते हैं जिस हिसाब से, जिस लेवल के वो काम करते हैं। क्यों? रिकॉग्निशन बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। और एक लेवल पे ऑब्वियस सी बात है, यहां सब पे तो ये अवार्ड्स रिवॉर्ड्स चल जाते हैं, लेकिन एक लेवल पे पर्सनल वेल्थ, अगर आप कुछ यूनिक कर रहे हो तो ऑब्वियस सी बात है आपको आपकी पर्सनल वेल्थ का एक राइट होना चाहिए। इसीलिए पेटेंट बना।
कि अगर आप कुछ इनोवेट करते हो तो आप उसे पेटेंट करा सकते हो। अब वो चीज सिर्फ आपके पास है तो आपकी बिकेगी, आपको प्रॉफिट, आपको वेल्थ जनरेट होगा, मार्केट में शेयर का प्राइस बढ़ेगा, आप अमीर बन जाओगे। इसीलिए पेटेंट आया, समझो। तो अवार्ड्स टू, तो chance to prosper, private wealth generation, sense of being different, a matter of pride. तब लोग इनोवेशंस करेंगे, तब कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करेंगे, तब इंप्रोवाइज करेंगे खुद को, तब एडवांस टेक्नोलॉजी जन्म लेगी। अगर ये सब चीजें आपकी इकोनॉमी में नहीं है तो कभी भी एडवांसमेंट्स नहीं हो सकती, इनोवेशंस नहीं हो सकती, इंप्रोवाइजेशन कभी भी नहीं हो सकती। और जितना भी टेक माइंड है वो सारा का सारा आपकी इकोनॉमी से किसी और इकोनॉमी में जाएगा जहां पे ये फैसिलिटीज उसको मिलेंगी। इसीलिए बहुत पहले इंडिया से सारा माइंड फॉरेन कंट्री में जाया करता था, लेकिन जैसे जैसे इंडिया में गवर्नमेंट का कंट्रोल कम हुआ और प्राइवेटाइजेशन आया, तब चीजें एफिशिएंट हुई हैं, अच्छी मिल रही हैं, कम प्राइस में मिल रही हैं, बहुत बेटर सर्विसेज हैं, पब्लिक को ज्यादा बेनिफिट है, एडवांस टेक्नोलॉजी है, इनोवेशन इंप्रोवाइजेशन है, देश तरक्की कर रहा है, इकोनॉमी तरक्की कर रही है, बिजनेस तरक्की कर रहे हैं। समझो, इस चीज को समझना जरूरी है ताकि आप ये समझ सको कि कैपिटलिस्ट इकोनॉमी, सोशलिस्ट इकोनॉमी और मिक्स्ड इकोनॉमी किसमें क्या होना चाहिए, क्या उसके फायदे, क्या उसके नुकसान है, हर चीज आपको ऑटोमेटिकली समझ में आएगी। उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखो किस तरीके से पोस्टमार्टम किया जा रहा है। तो जिस इकोनॉमी में ये होगा, एक एफिशिएंट, इफेक्टिव, इंटेलिजेंट क्वालिटी को हम रिवॉर्ड, अवार्ड दे रहे हैं, सेपरेट कर रहे हैं, उसको वेल्थ जनरेशन का बेनिफिट देंगे, तब हमारे देश में इनोवेशंस होंगी, इंटेलिजेंट लोग हमारे देश में रुकेंगे, वरना वो चले जाएंगे। क्योंकि उन्होंने मेहनत की, उन्होंने कुछ सोचा है, उन्होंने कुछ नया किया है, तो उनको डिफरेंट फील होना चाहिए और उनकी वेल्थ भी ज्यादा होनी चाहिए as compare to common man. ये थोड़ी ना गधे और घोड़े सबको एक समान ही, हर तीन साल में सबका प्रमोशन होना, उसमें भी जरूरी नहीं आपकी एफिशिएंसी देखी जाएगी, नहीं, आपके रिलीजन, आपके उसके बेसिस पे प्रमोशन हो जाएंगे। ये क्या तरीका है? That's not the way. इसीलिए गवर्नमेंट सेक्टर में आप एफिशिएंसी नहीं देखते हो, क्योंकि जो भी एफिशिएंट लोग हैं वो गवर्नमेंट सेक्टर में जाना पसंद नहीं करते, वो प्राइवेट सेक्टर में जाएंगे। समझो मेरी बात। तो इसी कारण से इनोवेशन, इंप्रोवाइजेशन, एक्स्ट्राऑर्डिनरी चीजें होंगी। आर्मी, नेवी, एयरफोर्स भी डिफरेंट डिफरेंट मेडल्स देती हैं इसी चीज को, ताकि लोग प्रेरित हो, मोटिवेट हो, कुछ अलग, कुछ साहसी, कुछ बड़ा करने के लिए, जिससे कि देश को फायदा होगा। Now if everything preset, तो अगर पहले से पहले प्रीसेट है कि जॉब प्रमोशंस कैसे होंगे, कि भैया हर तीन साल में टाइम पीरियड के हिसाब से, रिलीजन के हिसाब से, कास्ट के हिसाब से, समथिंग समथिंग, पुअर और रिच के हिसाब से। अब ये पुअर और रिच का भी बड़ा सही खेल है।
जितने भी ये टीवी शोज होते हैं, रियलिटी शोज, डांस, सिंगिंग, उसमें जरूर एक दो बंदे वो ऐसे लेके आते हैं जो बहुत गरीब होते हैं, हर एपिसोड में उसकी कहानी सुनाते रहते हैं। अरे भैया वो गरीब है, ठीक है, मैं मान लिया। अब इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि वो अवार्ड ले जाए। अवार्ड उसको मिलना चाहिए जो इंटेलिजेंट है, जो उसके काबिल है। कुर्सी उसे मिलनी चाहिए जो काबिल है। अगर वो गरीब है तो आप उसको फ्री एजुकेशन दे दो, लेकिन कुर्सी दे दो उसको फ्री में, ये गलत है। इसीलिए इंडिया पीछे है। कोटे का मतलब क्या है? मेरे हिसाब से कोटा बिल्कुल होना चाहिए और जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है उसका कोटा होना चाहिए, लेकिन कैसे? जॉब में नहीं होना चाहिए, एजुकेशन उसकी फ्री होनी चाहिए। एजुकेशन फ्री दे दो, कोई पैसा नहीं देना, आप पढ़ लो, कोई पैसा नहीं देना, आराम से पढ़ो। लेकिन जॉब इंटरव्यू क्लियर करके मिलेगी, आपके मार्क्स, आपकी नॉलेज, आपके कंपिटेंस लेवल के हिसाब से मिलेगी। जॉब में कोटा नहीं होना चाहिए, एजुकेशन में आप कोटा दे सकते हो। समझो बात को। चलो खैर, तो सरकारों ने अपने वोट बैंक के चक्कर में काफी साल ये किया है, तो अब ये जहर घुल चुका है हमारी रगों में, तो ये इतनी आसानी से तो नहीं जाएगा। ठीक है जी, तो मेरा तो बहुत गलत होता है जब आप वो पुअर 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 कह कह के, और जो अगर कोई थोड़ा सा सही फैमिली से बच्चा है और वो इंटेलिजेंट है, वो ज्यादा काबिल है, तो उसको मिलना चाहिए ना यार, बिल्कुल पोस्ट उसको मिलनी चाहिए। आप उस गरीब बच्चे को ये कह सकते हो कि ठीक है आप कहीं पे म्यूजिक सीख लो, डांस सीख लो, खर्चा गवर्नमेंट करेगी, ये हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, हंड्रेड वन परसेंट। पोस्ट आप उसको दे दो, ट्रॉफी आप उसको दे दो, ये गलत है। इसीलिए सक्सेस नहीं होती, इसीलिए हमारे यहां जीनियस नहीं बनते, क्योंकि जीनियस लोगों को आप वो पोस्ट ही नहीं देते जिस पे बैठ के वो काम कर सके। ठीक है जी, तो हेल्दी कंपटीशन बहुत इंपॉर्टेंट है, हेल्दी कंपटीशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि कंपटीशन होगा तब सोसाइटी को बेनिफिट होगा। अब समझो, आप हो मिस्टर एक्स, आपके पास सौ रुपए हैं। अब एयरटेल है, आइडिया है, अब वैसे आइडिया और वोडाफोन एक ही है, लेकिन पहले तो अलग-अलग थे। एयरटेल है, आइडिया, वोडाफोन। अब ये तीनों, आपको इंटरनेट, आपको पता है ना कितना महंगा था पहले, लेट थाउजेंड लेता हूं, लेट दो सौ रुपए या तीन सौ रुपए ये आपसे कम्युनिकेशन के लेते हैं। अब या तो आप वो कम्युनिकेशन लोगे नहीं, और कम्युनिकेशन नहीं होगा तो सोचो बिजनेस में कितनी दिक्कतें आएंगी, या फिर अगर आप लेते हो तो आपकी जेब से एक बहुत बड़ा अमाउंट इन लोगों को चला जाता है, इनका प्रॉफिट मार्जिन बहुत हाई है, बहुत ज्यादा हाई। ठीक है, अब आपके पास सात सौ रुपए बचते हैं, उसमें आप अपना लाइवलीहुड करते हो जैसे तैसे। ठीक, अब आया जियो, जियो ने कहा ठीक है पचास रुपए में ले लो और उससे ज्यादा ले लो। वाओ, अब आपके पास एक हजार रुपए ही हैं, मैंने आपकी इनकम नहीं बढ़ाई, मैंने आपकी परचेजिंग पावर बढ़ाई। आपके पास सेम वन थाउजेंड रुपीज हैं, लेकिन जहां पे आप पहले तीन सौ रुपए खर्च कर रहे थे, अब आप फिफ्टी रुपीज खर्च करते हो, और अब आपके पास नाइन फिफ्टी रुपीज हैं। तो पहले सात सौ रुपए थे आपके पास अपनी, अ, डिमांड्स, अदर डिमांड्स पूरी करने के लिए, अब नाइन फिफ्टी हैं, अब आप ज्यादा डिमांड पूरी कर सकते हो। अब आपके पास जो ये एक्स्ट्रा मनी है, इसको आप डिफरेंट डिफरेंट लोगों के प्रोडक्ट्स को बाय करने के लिए करोगे। हो सकता है आप पहले एजुकेशन नहीं ले पा रहे थे, अब आप एजुकेशन लोगे, तो एनजी क्लासेस का टर्नओवर बढ़ेगा, लोग ज्यादा आएंगे। हो सकता था आप पहले अच्छे कपड़े या जूते नहीं ले पा रहे थे, अब आप ले पाओगे। देखो ये फिगर्स करोड़ में कर लो आप, ठीक है। तो अब आप वो ले पा रहे हो तो कपड़े वाले का कपड़ा बिक रहा है, जूते वाले के जूते बिक रहे हैं। हो सकता था पहले आप टू व्हीलर नहीं ले पा रहे थे, अब आप टू व्हीलर ले पाओगे तो टू व्हीलर की डिमांड आई है, उसकी प्रोडक्शन बढ़ेगी। तो जहां पे पहले एक बहुत बड़ा अमाउंट सिर्फ कुछ लोगों के हाथ में जा रहा था, जिस वजह से अदर प्रोड्यूसर्स को डिमांड कम हो रही थी, वहीं पे अब नॉमिनल फिगर जारी है और वो पैसा अदर अदर प्रोड्यूसर्स के पास भी जा रहा है, डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स में डिमांड जनरेट हो रही है, प्रोडक्शन बढ़ेगी, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी। ये फायदा होता है हेल्दी कंपटीशन का। इसलिए मार्केट में हेल्दी कंपटीशन होना चाहिए। अब आप देखो, आप एक हजार रुपए में ज्यादा सामान खरीद पा रहे हो, आपका सेटिस्फैक्शन लेवल बढ़ा, आप अमीर हो गए। एक हजार रुपए में आप पहले कितना खरीद पाते थे, अब कितना खरीद पाते हो, एक ही हजार रुपए में आपकी परचेजिंग पावर बढ़ी, आप अमीर हो गए। दूसरी चीज, ज्यादा से ज्यादा लोग इंटरनेट सर्विसेज यूज कर सकते हैं, तो मार्केट में क्या चल रहा है उसके लिए इंस्टेंटली वो इंफॉर्म्ड है, तो वो डिसीजंस जो लेंगे वो ज्यादा अच्छे डिसीजंस लेंगे। दूसरी चीज, डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स में डिमांड जनरेट हुई है तो उससे इकोनॉमी जनरेट होगी, प्रोडक्शन बढ़ेगा, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी। वाह, इसलिए हम कहते हैं हेल्दी कंपटीशन फायदेमंद होता है सोसाइटी के लिए। दूसरी चीज, जब ये लोग हेल्दी कंपटीशन करेंगे तो अब ये लोग अच्छे से अच्छा प्रोडक्ट और सर्विसेज देने की कोशिश करेंगे सस्ते से सस्ते प्राइस पे, तो इनोवेटिव प्रोडक्ट, एडवांस प्रोडक्ट और सर्विसेज मिलेगा और प्राइस भी कम से कम होगा। ये सोसाइटी का फायदा है। आप with the same money income ज्यादा कर पाओगे, अच्छा कर पाओगे, आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ेगा, सेटिस्फैक्शन बढ़ेगा, कंजम्पशन बढ़ेगा और इकोनॉमी में प्रोडक्शन लेवल भी बढ़ेगा। क्यों बढ़ेगा प्रोडक्शन लेवल, वो आपको समझ में आया।
तो जब तक ये चीजें समझ नहीं आएंगी ना तो बस वो रटने वाली बात हो जाएगी कि हेल्दी कंपटीशन होना चाहिए। अरे उससे फायदा क्या होता है वो भी तो पता होना चाहिए, तभी तो मजा आएगा। ठीक है, तो हर सब्जेक्ट में हम पहले पोस्टमार्टम करते हैं हर चैप्टर का, फिर चैप्टर करते हैं ना। तो हेल्दी कंपटीशन अगर होगा तो अब आप समझ चुके हो क्या होगा। Best product, best services with the minimum price, innovations, advance technology, effective and efficient utilization of resources, क्योंकि प्राइस कम से कम रखना है, क्योंकि कॉम्पिटिटर भाई साहब तगड़े तगड़े कॉम्पिटिटर हैं, तो वेस्टेज नहीं होगी। बहुत ध्यान से, बहुत प्लान करके, बहुत सिस्टमेटिकली तरीके से रिसोर्सेज को यूज किया जाएगा। डेवलपमेंट ऑफ रिसोर्सेज ताकि प्रोडक्टिविटी बढ़े। एक ही बंदा दस जनों का काम कर रहा है, समझो, डेवलपमेंट ऑफ रिसोर्सेज है ना। लेकिन ये सब अंडर द गवर्नमेंट कंट्रोल होगा। आप बिजनेस करने की परमिशन दो प्राइवेट सेक्टर को, लेकिन गवर्नमेंट कंट्रोल, मोनोपोलीज क्रिएट ना हो जाए। तो जिस बच्चे ने हमारी कंपनी लॉ की वीडियो देख रखी है वो समझ चुका है। तो मोनोपोली से बहुत नुकसान होता है, तो मोनोपोली क्रिएट ना हो जाए उसके लिए गवर्नमेंट ने डिफरेंट डिफरेंट लॉज बना रखे हैं, आपको पता है, हमने ऑलरेडी कंपनी लॉ की वीडियो में समझा है। तो गवर्नमेंट को गवर्नेंस करनी है इस तरीके से कि इकोनॉमी साउंड हो जाए। अगर गवर्नमेंट खुद ही प्रोड्यूसर का काम करने लग जाएगी तो इकोनॉमी कभी साउंड नहीं होगी, कभी साउंड नहीं होगी, कभी साउंड नहीं होगी। तो समझो, ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट सब काम करे, नहीं, प्राइवेट सेक्टर, लेकिन प्राइवेट सेक्टर को खुला नहीं छोड़ सकते, कंट्रोल। आहा, अनफेयर और अनएथिकल ट्रेड प्रैक्टिसेस नहीं होनी चाहिए। तो जब जियो आया था तो वोडाफोन, आइडिया, एयरटेल, इन्होंने क्या करा, अपने नेटवर्क से उसके नेटवर्क पे मिलने ही नहीं दिया। और जियो के नेटवर्क से कोई एयरटेल पे उस पर कॉल करता था, मिलती ही नहीं थी, वो मिलने नहीं देते थे। ये अनफेयर है, अनएथिकल है। वो कंपटीशन को रोक रहे हैं जिससे कि इकोनॉमी को फायदा होता है। तो जियो ने केस कर दिया और उन लोगों को थाउजेंड्स ऑफ करोड़, चार हजार करोड़ रुपए की पेनल्टी देनी पड़ी थी जियो को, चार हजार। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। सिक्योरिटी टू द स्मॉल और वीक, तो जो स्मॉल सेक्टर वीक है उसको सिक्योरिटी होनी चाहिए ताकि बड़े-बड़े प्लेयर्स उसको लूट के ना ले जाएं। तो कंज्यूमर कोर्ट्स हैं हमारे पास, वाह, बहुत फास्ट फैसला होता है, 99.99% कंज्यूमर के फेवर में होता है। A lot of rules for the share market. अब शेयर मार्केट में अगर किसी भी शेयर में दो तीन दिन अपर सर्किट लग जाता है तो उस पर कमेटी बैठ जाती है, उसकी फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस की ट्रेडिंग रोक देते हैं। तो उसको जांच की जांच के दायरे में आ चुका है, तू देखेंगे अब क्या गड़बड़ घोटाला चल रहा है तेरे अंदर। ऐसे ही तुम रिटेल इन्वेस्टर्स का, छोटे-छोटे इन्वेस्टर्स का पैसा नहीं लूट सकते। बहुत अच्छे रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए हैं शेयर मार्केट के लिए, इसीलिए शेयर मार्केट बहुत साउंड हुई है, बहुत अच्छी हुई है, बहुत अच्छी चीज है, बहुत अच्छी चीज है। तो वीक को सिक्योरिटी देनी पड़ेगी ताकि बड़े-बड़े लोग उसको चीट ना कर लें। Necessity of life, electricity, vegetables, fruits, इन सब पे गवर्नमेंट को कंट्रोल रखना पड़ेगा। या तो गवर्नमेंट खुद उतरे या फिर जो बिजनेस इसमें उतर रहा है उनको बहुत ज्यादा कंट्रोल रखना है और उनका प्रॉफिट मार्जिन भी सेट करना है कि इससे ज्यादा प्रॉफिट नहीं, नहीं, नहीं ले सकते। और पहली बात तो अगर आप हेल्दी कंपटीशन क्रिएट कर देते हो तो वो ऑटोमेटिक हो जाता है, क्योंकि हर एक को माल बेचना है तो सस्ता होना चाहिए और अच्छा होना चाहिए, ऑब्वियस सी बात है, तो वो अपने आप सेट होता है। लेकिन फिर भी नेसेसिटी ऑफ लाइफ पे गवर्नमेंट की कंट्रोलिंग होनी चाहिए। पीपीपी, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। अब कोई सेक्टर ऐसा है जहां पे ह्यूज इन्वेस्टमेंट की जरूरत है लेकिन नेसेसिटी ऑफ लाइफ है, चाहिए, ग्रोथ के लिए चाहिए, तो वहां पे गवर्नमेंट उसमें पार्टनर बन जाती है। गवर्नमेंट पैसा इन्फ्यूज करती है प्राइवेट सेक्टर के साथ, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर टेक्नोलॉजी लेके आता है, एडवांसमेंट लेके आता है, एफिशिएंसी लेके आता है, और गवर्नमेंट उसके साथ मिलके फिर काम करती है। तो वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा होता है, एडवांस होता है, बहुत इफेक्टिव होता है, एफिशिएंट होता है, और पैसा गवर्नमेंट ने भी लगाया है तो उस पर रिटर्न्स इतनी ना भी आए कोई फर्क नहीं पड़ता। गवर्नमेंट को रिटर्न नहीं चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होना चाहिए जिससे सोसाइटी का बेनिफिट होगा। Government grants, government different different grants दे सकती है डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स को, या इकोनॉमिकली वीकर सोसाइटी, तो इकोनॉमिकली वीकर सोसाइटी को ग्रांट्स मिल सकती हैं कि आपकी एजुकेशन फ्री, आपका मेडिकल फ्री, जैसे कि मिली हुई है 5 लाख तक का मेडिकल फ्री है जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है। 5 लाख, लाखों करोड़ों लोगों ने फायदा उठा चुके हैं ऑलरेडी। तो घर के लिए, अपना घर बनाने के लिए, खरीदने के लिए पैसा मिल रहा है। 30 लाख रुपए तक का अगर आप लोन लेते हो तो बहुत सस्ता मिलता है, ऑलमोस्ट 4% पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट मिलता है, और उसमें भी छूट मिलती है, आपको पूरा लोन पे करने की जरूरत नहीं है। तो बहुत ज्यादा बेनिफिट दे सकते हो आप उनको सपोर्ट करने के लिए, बिल्कुल सही बात है, ये सब काम होने चाहिए। लेकिन आप सोचो जी गवर्नमेंट प्रोड्यूसर बनेगी, ये करेगी वो करेगी, तो गवर्नमेंट के सारे रिसोर्सेज तो उसी में चले जाते हैं, फिर गवर्नमेंट एक्सपेंड कैसे करेगी? दूसरी चीज, इनएफिशिएंसीज होंगी तो वेस्टेज होगी, नेगेटिविटी होगी। तो काम बिजनेस को करने दो, लेकिन गवर्नमेंट को कंट्रोल रखना चाहिए और इस हिसाब से ध्यान रखना चाहिए कि वीकर सेक्शन को कैसे फायदा और कैसे सिक्योरिटी प्रोवाइड की जा सकती है और बिजनेस पे कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, तब जाके हमारा देश तरक्की करेगा। तो मेरा मानना है कि मोदी गवर्नमेंट ने जो पॉलिसीज फॉर्मुलेट करी और जिस हिसाब से वो काम कर रही है, इकोनॉमिक्स के हिसाब से 101% वो बिल्कुल ठीक है। Being an economist, being an educated commerce side professional, बिल्कुल सही पॉलिसीज हैं और उसका इंपैक्ट आप देख रहे हो पूरी दुनिया में क्या वैल्यूएशन है। 2021 में ही और 2022 में आहा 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 ठीक है जी, तो ये अब आप समझ चुके हो हर चीज क्यों, क्या, कैसे, क्या फायदे, क्या नुकसान। अब हम जब करेंगे अपना चैप्टर स्टार्ट बेसिक, तो देखना आपको ऐसा लगेगा यार ये पूरा का पूरा चैप्टर ऑलरेडी आप कर चुके हो। ऐसी हर चैप्टर का पहले पोस्टमार्टम करेंगे और फिर करेंगे। आपको पता ही है कोई भी सब्जेक्ट हो, प्रैक्टिकल थ्योरी पहले पोस्टमार्टम, द एनजी पोस्टमार्टम, और फिर हम काम करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, टिल देन बाय बाय। लेकिन यहां तक आप मस्त प्रिपेयर करके रखोगे तब आएगा मजा।